हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Super Technicals पर। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम कैसे punjab national bank का account statement अपने अकाउंट का download कर सकते हैं या अपने मोबाइल पे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमें अपना गूगल ओपन करना है और यहाँ पे pnb लॉगिन लिख के सर्च करेंगे। ये हम pnb लॉगिन लिख लेंगे एंड then search करेंगे। ये punjab national bank की मेन वेबसाइट आ जाएगी पहले नंबर पे, इसे हमें क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ दाहिनी ओर जहाँ मैं हाईलाइट कर रहा हूँ वहाँ लॉगिन के ऊपर हम क्लिक करेंगे एंड then internet banking के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे रिटेल बैंकिंग के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे यूज़र आईडी डालने को आ जाएगा, तो यूज़र आईडी हम डालेंगे। यदि ना हो आपके पास तो मैंने इसका एक रजिस्ट्रेशन प्रोसेस का पूरा वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक मैं आपको दे दूँगा, उससे आप रजिस्टर कर लेंगे। एंड then यहाँ पे हमें अब कंटिन्यू करना है। अब यहाँ हमें एक पासवर्ड डालने का ऑप्शन आ जाएगा, वो पासवर्ड हम यहाँ पर डाल देंगे जो भी हमारे अकाउंट का है। वो पासवर्ड डालने के बाद कैप्चा कोड डालेंगे और ये आगे कंटिन्यू करेंगे तो इस प्रकार ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे कई ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। इसमें आपको पाँचवा नंबर जो है ये हमको मिल जाएगा account statement का, तो मैं इसे हाईलाइट कर देता हूँ। फिफ्थ पोजीशन पे है ये, यहाँ पे account statement, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे account statement के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक आप उसकी डेट से देख सकते हैं, ट्रांजैक्शन डेट से, और एक ट्रांजैक्शन पीरियड से। तो ट्रांजैक्शन डेट में हमें चूज़ करना पड़ेगा कहाँ से कहाँ किस डेट तक हमें देखना है। तो हम ट्रांजैक्शन पीरियड काफ़ी सिंपल पड़ता है तो हम इससे करते हैं। आप देखिए यहाँ क्लिक किया ट्रांजैक्शन पीरियड पे, तो ये आपको बोलेगा कि कितने मंथ का आप देखना चाहते हैं, वन मंथ, टू मंथ और ज़्यादा। तो हम उसे सेलेक्ट करेंगे और सिंपली सेलेक्ट करने के बाद दाहिने ओर खींच के सर्च के ऊपर हमें क्लिक करना है। देखिए ये हमारा account statement, statement उतने दिन का ओपन हो गया है। इस प्रकार हम अपना account statement फ्रेंड्स ओपन कर सकते हैं। अब यदि इसे हमें download करना है तो थोड़ा हम दाहिने ओर इसे खींचेंगे। चलिए मैं थोड़ा सा इसे स्क्रॉल करता हूँ और दाहिने ओर खींचता हूँ। ये देखिए दाहिने ओर थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ हमें download का ऑप्शन मिल जाएगा। अब ये हम इसे फॉर्मेट पूछ रहे हैं किस फॉर्मेट में download करना चाहते हैं, तो वो फॉर्मेट सेलेक्ट करके हम सिंपली अब ओके कर देंगे। यहाँ पे यह हमारा account statement download हो जाएगा। अब इसे हम कहीं भी अपनी ज़रूरत के हिसाब से प्रिंट कर सकते हैं या कहीं भी account statement को फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video.